हालो फ्रेंड्स वेलकम डूमा इटूब चैनल दोस्तों आज मैं आपसे बात कने वालाओ हाइपर एसिनिटी और पेट में होने वाली जलन का गरेल उपाई के बारे में तो दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाने से पहले हमारे नए महिमानों से रिक्वस्ट दे कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और पास्ट में या बेल आइकन दबाए ताकि हमारी नई अपडेट आपको मिलती रहे आजकल लोग सेहत मन खाना छोड़के जंग फूड पर ज्याद्यान दे रहे हैं खासकोर बच्चे और नौजवान इसलिए उनको कभी ना कभी इस बीमारी का सा आपना करना पड़ता है ज्यादा तीखा तला हुआ या मस्सालेदार खाना खाने से हàiपर एसिडिटी की समस्या आजकल आम हो गई है हाइपर एसिडिटी की इस समस्या से हर दिन कई लोग जूशते रहते है या बीमारी बच्चों से लेकर बड़े बुजूगों तक हर किस व्यक्ति को हो सकती है देखा जाए तो हाइपर एसीडिटी एक सामाने समस्या है लेकिन ज्यादा तर लोग इसे निपजने के लिए सही तरा से इलाज नहीं कर पाते हैं पेट में जलन दर्द और खटी डकार से ततकाल छुटकारा पाने के लिए खाने से पहले या बाद में क जिसे कि आप हाइपर एसीनिटी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हो सोफ और मिस्री से आप कैसी भी हाइपर एसीनिटी से छुटकारा पा सकते हो उपियों के लिए आपको एक चमबस सोफ पावडर और मिस्री पावडर स्वाद अनुसार आपको एक गलास पानी में क उसके बाद आपको आधा गंटा तक कुछ भी खाना पिना नहीं है, ऐसा कुछ दिनों तक करने से आपकी कैसी भी हाइपर एसिनिटी की परिशानी से छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा आप मिस्री चुण, तुलसी, फुदिना और धनिया को समान मातरा में मिला कर चुण तयार कर ले। इस मिस्रन को आप खाने से पहले या पाद में आधा चमबट ले सकते हैं। इसे आपके पेट में होने वाली एसिनिटी और जलन से छुटकारा मिल जाएगा। अगर आप चाहे तो तुलसी और फुदिना के पात या साथ पत्ते को सुबट खाली पेट सीधे ही चबा सकते हैं। एक लिटर पानी में तीन या चार चमबट धनिया पाउडर, एक चमबट जीरा पाउडर, एक चमबट सोप पाउडर मिला कर रात को भर कर रख दे। वजन और सिन्दे में होने वाली जलन भी कम हो जाती है। जिस किसी को ज्यादा तर हाइपर एसिडिटी की समस्या रहती है। उन्हें तीखा, तला हुआ, मसालेदार, कोल्डरिंग, कैफी द्रव्य, जंगफूड या बाहर का खाना एवट करना चाहिए, जितना होसा के और सेहत मन खाना खाना चाहिए, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अगर जानकारी अच्छी लगिए तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिया बेल आइकन दबाए, ताकि हमारी नई अपडेट आपको मिलती रहे, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार